Hello students, welcome to online class. Today will be first chapter start भाषा, लिपि और व्याकरण। ओके, आज हम किसके बारे में पढ़ेंगे? hindi grammar का चैप्टर फर्स्ट, भाषा, लिपि और व्याकरण। ठीक है, अब इसके बाद देखिए हम नीचे रीड आउट करते हैं इसके बारे में। देखिए एक बार हम पहले पिक्चर को देख लेते हैं। फर्स्ट पिक्चर में क्या हो रहा है हमारा, जो बच्चा है, एक बॉय है, वो अपनी मम्मी से क्या, मम्मी के क्या कर रहा है, पैर छू रहा है, उनके आशीर्वाद ले रहा है। ओके, सेकंड पिक्चर में क्या है, जो हमारा टीटी है, ठीक है, जो क्या है हमारा स्टेशन पे खड़ा है वो टीटी, वो क्या है लोगों को टिकट देकर वहाँ से जाने की बाहर परमिशन दे रहा है। ओके, तो जैसे कि देखिए अब हम नीचे पढ़ते हैं एक बार। फर्स्ट में है, देखिए यहाँ पर बच्चों ऊपर दिए गए चित्रों में आप देख रहे हैं कि, ठीक है, फर्स्ट में है पुत्र माता के चरण स्पर्श करके अपना आदर भाव प्रकट कर रहा है। तो जो क्या पुत्र है मतलब बेटा है, वो अपनी मम्मी के क्या है चरण स्पर्श मतलब पैरों को छू कर जो अपना आदर है, जो भाव है, उसको क्या कर रहे हैं, प्रकट कर रहे हैं। ठीक है, देखिए इसमें ना ही हम बोल रहे हैं ना कुछ कर रहे हैं, इसको क्या है हम करके दिखा रहे हैं और ये शो कर रहे हैं। ठीक है, हम अपना आदर भाव, अपने भाव को क्या कर रहे हैं, हम प्रकट कर रहे हैं। ठीक है, सेकंड में है हमारा टिकट कलेक्टर टिकट लेकर यात्रियों को बाहर जाने की अनुमति दे रहा है। जैसे कि देखिए यहाँ पर जो टिकट कलेक्टर है, ये टिकट लेकर क्या कर रहा है, यात्रियों को बाहर जाने की अनुमति दे रहा है। ओके, नेक्स्ट है थर्ड हमारा, थर्ड है हमारा देखिए रेफरी एक टीम के खिलाड़ी से गलती बताकर दूसरी टीम को उसका लाभ दे रहा है। जो रेफरी है क्या है, वो एक टीम की के खिलाड़ी की गलती बताकर और क्या कर रहा है, दूसरी टीम को उसका लाभ दे रहा है। ठीक है, जैसे कि हमने ऊपर पिक्चर में देखा है, देखिए यहाँ पर रेफरी है जो एक, एक बच्चे की गलती बताई जिसमें कि और वो दूसरी टीम को उसका लाभ बता रहा है। ठीक है, कि उसका लाभ क्या है, लाभ क्या है। नेक्स्ट है हमारा, इन चित्रों में भाव या विचार तो प्रकट हो रहे हैं, लेकिन यह सब बिना बोले क्रिया अथवा संकेतों द्वारा प्रकट हो रहे हैं। अंततः इन्हें भाषा नहीं कह सकते हैं, क्योंकि क्या है, भाषा तो हम उसे कहते हैं जो हम अपनी बातों को बोलकर किसी से आदान प्रदान करते हैं, वो क्या होती है हमारी भाषा। फॉर एग्जाम्पल जैसे मैं आपको पढ़ा रही हूँ तो मैं क्या कर रही हूँ, अपनी बातें आपसे बोलकर पढ़ा रही हूँ। ठीक है, तो ये क्या है, लेकिन और इसमें जो पिक्चर दिखाई गई है तो संकेत के थ्रू हो रहा है, ओनली दिखा रहे हैं हमें, शो कर रहे हैं, संकेत कर रहे हैं। ठीक है, तो ये क्या है, ये हमारी भाषा नहीं है। ओके, जैसे का पार्ट है इसका हमारा, भाषा के लिए बोलना आवश्यक है। जो भाषा है हमारी उसके लिए हमें क्या है, बोलना बहुत ही ज़रूरी है, बहुत ही आवश्यक है। ठीक है, बोलने के लिए मुंह को जीभ आदि कुछ अंगों से काम लेना पड़ता है। बोलने के लिए क्या है, हमारे जो मुंह है उनको कुछ अंगों से अपने काम लेना पड़ता है, ठीक है। इससे कुछ ध्वनियाँ उत्पन्न होती है। तो इससे क्या होता है, हमारे जब हम बोलते हैं तो इससे हमारी क्या होती है, कुछ ध्वनियाँ हैं जो वो उत्पन्न होती हैं, ठीक है। देखिए जैसे कि सेकंड है हमारा, बोलने के लिए ध्वनियाँ आवश्यक है। अगर जब हम बोलेंगे तो उसके लिए हमारी जो ध्वनियाँ हैं वो बहुत ही ज़रूरी, बहुत ही आवश्यक है, ठीक है। जैसे आपको जीवन में रहने के लिए पानी और भोजन की आवश्यकता है, सेम उसी प्रकार से हमें बोलने के लिए ध्वनियों की भी आवश्यकता है। ओके, देखिए जैसे कि नेक्स्ट स्टेप हमारा, इन ध्वनियों में एक व्यवस्था भी होती है, होनी चाहिए। जो हमारी ध्वनि है इनकी में भी एक व्यवस्था मतलब सीक्वेंस होनी चाहिए, ठीक है। इन्हें एक दूसरे के बाद इस तरह से बोलना चाहिए कि सबके मिलने के बाद उनका कुछ अर्थ निकल सके। क्या है ये जो ये शब्द है हमारे, ध्वनियाँ हैं जो हमारी, इन्हें क्या है एक दूसरे के बाद इस तरह से बोलना चाहिए कि मिलने के बाद उनका कुछ अर्थ निकल सके। कि मतलब आपस में इस तरीके से मिलना चाहिए वो, ताकि जो चीज़ हम बोल रहे हैं इसका हमारा कोई मीनिंग निकल सके, कोई अर्थ निकल सके। ओके, नेक्स्ट है हमारा, ध्वनि समूह सार्थक होना चाहिए। ध्वनि समूह सार्थक होना चाहिए मतलब देखिए यहाँ पर उपयुक्त तीन बातों को ध्यान में रखते हुए हम कह सकते हैं कि जैसे मुंह से बोली जाने वाली सार्थक ध्वनियों के द्वारा भाव एवं विचार के आदान प्रदान के साधन को भाषा कहते हैं। देखिए जो भी चीज़ें हम अपने मुंह से बोल रही हूँ, मैं फॉर एग्जांपल मैं आपको समझा रही हूँ, इसके द्वारा क्या कर रही हूँ, मैं अपने भाव और विचार आपके सामने आदान प्रदान कर रही हूँ, ठीक है। और फिर इसके इसी के द्वारा मैं आपको पढ़ा सकती हूँ, ठीक है। तो इसमें यही बात बोली गई है, मुंह से बोली जाने वाली सार्थक ध्वनियों के द्वारा भाव एवं विचारों के आदान प्रदान साधन को हम क्या कहते हैं, भाषा कहते हैं, ठीक है। जिसमें हम अपने अपने चीज़ को बोल बोलने जैसे सामने को मानिए आप सामने खड़े, आपने मेरे से कुछ पूछा, मैंने आपसे कुछ पूछा, तो ये क्या हो जाएगी, एक मेरी एक आपकी भाषा हो जाएगी, ठीक है। कि आपने अपने विचार मेरे पास रखे, मैंने अपने विचार आपके पास रखे। ओके, अब इसके प्रकार के बारे में पढ़ेंगे, मतलब टाइप्स के बारे में। ओके, प्रकार, अपने सामने उपस्थित लोगों से हम बोलकर विचारों का आदान प्रदान कर सकते हैं। जो हमारे पास मतलब प्रेजेंट हो, अपने अपने पास जो खड़े हों, उनके उनसे बोलकर हम आपस में अपने विचारों को क्या कर सकते हैं, आदान प्रदान कर सकते हैं, ठीक है। या आजकल टेलीफोन द्वारा यह संभव हो जाता है, लेकिन यह ये लेकिन जब ये सुविधाएं नहीं होती तो दूरस्थ व्यक्ति से विचार विनिमय के लिए या किसी बात को स्थायी रूप देने का काम लिख कर करते थे। ठीक है, आज के समय में क्या है? आज के समय में तो क्या है, सभी लोगों के पास फ़ोन है। तो इसके थ्रू क्या होता है, कोई कहीं पर भी है लेकिन अपना फ़ोन करके बात आपस में कर लेते हैं, अपने विचार समझ लेते हैं, भाव प्रकट कर लेते हैं। ठीक है, लेकिन जो पहले के समय था, पहले के समय में क्या था, हमारा फ़ोन नहीं हुआ था, नहीं होता था। ठीक है, तो जिससे कि क्या करते थे, कोई भी अपनी बातें कैसे प्रकट करता था, लिख कर प्रकट करता था, उसको लिख कर भेजते थे। ठीक है, जैसे टाइपिंग या छपाई भी भाषा को लिखना ही है। ठीक है, जैसे कि हम कोई चीज़ लिख रहे हैं या टाइपिंग कर रहे हैं कंप्यूटर में, ठीक है, ये भी क्या है, हमारा भाषा को लिखना ही है। ठीक है, इस तरह हम भाषा का प्रयोग दो प्रकार से करते हैं। इसी तरीके से हम भाषा का प्रयोग कितने प्रकार से करते हैं, दो प्रकार से। फर्स्ट बोलकर एंड सेकंड लिखकर। ठीक है, बोलकर बोलकर तब कर सकते हैं जब आपके सामने कोई खड़ा हो आपस में। ठीक है, अगर कहीं दूर भेजना हो, जैसे पहले के समय में था, कहीं दूर भेजना हो तो उस चीज़ को कैसे करते थे हम, लिख कर प्रकट करते थे। ओके, देखिए नेक्स्ट है, जैसे कि अब यहाँ पर आपको पिक्चर में दिखाया हुआ है, यहाँ पर क्या कर रहे हैं, अंतः भाषा के दो भेद है। ये देखिए हमारा फर्स्ट है पहला, लिख कर। देखिए अपने भाव को ये जो बैठा है ये व्यक्ति, ये कैसे अपने भाव को लिख कर प्रकट कर रहा है, और ये जो गर्ल्स बैठी है ये अपने भाव को कंप्यूटर में टाइप करके प्रकट कर रही है, और ये आपस में बात करके मतलब बोल कर प्रकट कर रहे हैं। ओके, नेक्स्ट है हमारा, ओके, तो देखिए लिखित क्या था हमारा, लिखित था, लिखित विचार या भाव व्यक्त करने को लिखित भाषा कहते हैं। कोई भी बात को हम अपने लिखकर प्रकट करते हैं वो कौन सी होती है हमारे लिखित भाषा। ठीक है, नेक्स्ट है हमारा लिपि। लिपि क्या है, देखिए अब हम लिपि के बारे में पढ़ेंगे। भाषा का मूल रूप ध्वनि है, जो भाषा है हमारी उसके मूल रूप ध्वनि है। ठीक है, जैसे कि हमें जीने के लिए पानी और भोजन की आवश्यकता है, ऐसे ही भाषा को बोलने के लिए उसका मूल रूप क्या है हमारा, ध्वनि है। ओके, ठीक है, नेक्स्ट है हमारा ध्वनियाँ बोली और सुनी जाती हैं। ध्वनियाँ क्या है हमारी, बोली और सुनी जाती हैं। इन ध्वनियों को सुने जा सकने की सीमा से दूर पहुंचाने, अनुपस्थिति में संदेश छोड़े जाने या ध्वनियों को स्थायी रूप देने के लिए आदमी ने कुछ सीधी आड़ी तिरछी रेखाओं या कुछ वस्तुओं के आकारों के चिन्ह बनाने आरंभ कर दिए हैं। धीरे धीरे ये रेखाएं या चिन्ह को विकसित होकर लिपि बन जाती है। ठीक है, तो क्या है हमारे इन ध्वनियों को क्या करने के लिए, दूर पहुंचाने के लिए, दूर तक पहुंचाने के लिए, संदेश छोड़ने के लिए क्या है, आड़ी टेढ़ी हमारी एक रेखाएं कुछ बनाई गई हैं जिनके आकारों को क्या चिन्ह बनाने का आरंभ कर दिए। ठीक है, धीरे धीरे ये रेखाएं क्या है हमारी चिन्ह ही विकसित होकर लिपि बन जाती है। ओके, जैसे कि हम नीचे पढ़ेंगे लिपि कहते किसे हैं हम। ध्वनियों को लिखने के लिए निश्चित कर लिए गए रेखा चिन्हों को लिपि कहते हैं। लिपि किसे कहते हैं बताइए?
ध्वनियों को लिखने के लिए निश्चित कर लिए गए रेखा चिन्हों को लिपि कहते हैं। ओके, नेक्स्ट है हमारा संसार में अनेक भाषाएं और उनकी अलग अलग लिपियां हैं। जैसे हिंदी भाषा की लिपि को देवनागरी, देवनागरी और अंग्रेजी, अंग्रेजी की लिपि को रोमन और उर्दू की लिपि को अरबी कहा जाता है। ठीक है, हमारे जो संसार है, हमारी जो दुनिया है, इसमें क्या है, बहुत सी अनेक भाषाएं हैं। ठीक है, जिसमें कि क्या है, हिंदी जो है, हिंदी भाषा की लिपि क्या है हमारी, देवनागरी। ओके, और अंग्रेजी की क्या है हमारी लिपि, रोमन, एंड उर्दू की क्या है, उर्दू की लिपि क्या है हमारी, अरबी। ठीक है, अरबी कहा जाता है। कई कई भाषाओं के लिए एक ही लिपि का प्रयोग होता है। तो क्या है, कई भाषाओं के लिए, कई तरीके की भाषाओं के लिए हमारा एक ही लिपि का प्रयोग होता है। ओके, तो देखिए जैसे कि अब हमारा है, जैसे कि देखिए नेक्स्ट है, जैसे हिंदी, संस्कृत, मराठी, कोंकणी और नेपाली के लिए देवनागरी तथा यूरोप की अधिकांश भाषाओं के लिए रोमन लिपि का प्रयोग होता है। ओके, जैसे कि क्या हमने बताया अभी, हिंदी और संस्कृत, मराठी एंड कोंकणी और नेपाली के लिए किसकी कौन सी लिपि यूज होती है हमारी, बताइए, देवनागरी। ठीक है, देवनागरी तथा यूरोप की अधिकांश भाषाओं के लिए रोमन लिपि का प्रयोग होता है। ठीक है, और जो यूरोप में है उसमें अधिकांश भाषा, अधिकतर भाषाओं के लिए क्या यूज होता है, रोमन लिपि का प्रयोग होता है। अरब देशों में फारसी आदि के लिए भी अरबी लिपि का ही प्रयोग होता है। और अरब देशों में क्या होता है, फारसी आदि के लिए भी अरबी लिपि का ही प्रयोग होता है। ओके, आज हम यहीं तक पढ़ेंगे कि भाषा किसे कहते हैं और लिपि क्या आती है हमारी। ठीक है, व्याकरण का टॉपिक हम नेक्स्ट क्लास में पढ़ेंगे। ओके, तो जिन बच आप सभी के आपका होमवर्क क्या है, आपको इसके आगे का सारा टॉपिक पढ़ कर रखना है। ठीक है, व्याकरण पढ़ के रखना है और इसके बुक वर्क और कॉपी वर्क हम नेक्स्ट क्लास में करेंगे। ओके, और जितना पढ़ाया है इसको अच्छे से सुनेंगे, वीडियो को समझेंगे और याद करेंगे। ओके, कि भाषा किसे कहते हैं, लिपि किसे कहते हैं। Okay, thank you.